Hello friends, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं environment and technology के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे देख रहे हैं, वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? In which year the air pollution prevention and control act was implemented. ये ऑप्शंस दिए हुए हैं 1980, 1974, 1975, 1981। ये ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है, उसके बावजूद इसे आपको सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। तो याद करिए, पिछले क्लास में भी हमने सिमिलरली जल प्रदूषण को लेके एक क्वेश्चन सॉल्व किया था, तो उसका जल प्रदूषण का जो एक्ट बना था वो 1974 में बना था और 1981 में फिर बना था वायु प्रदूषण का एक्ट। तो ये दो ईयर आपको कभी भी भूलना नहीं है, एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। क्लियर हो गया? तो इसका air pollution prevention and control act है, तो कौन सा आंसर हो जाएगा? D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है ऑप्शंस इसमें। क्वेश्चन है कि ओजोन छिद्र के लिए कौन उत्तरदायी है? Who is the responsible for the ozone hole. Ozone क्या है? एक गैस है। जब किसी क्षेत्र में से पृथ्वी के ऊपर जब जाते हैं तो पृथ्वी के ऊपर दो ऐसा लेयर होता है, एक लेयर होता है क्षोभ मंडल, ठीक है, और एक होता है समताप मंडल। ये दोनों जगह क्या है, ओजोन गैस मिलती है। 90% ओजोन कहाँ मिलती है? समताप मंडल में। 10% कहाँ मिलती है? क्षोभ मंडल में मिलती है। अब ये ओजोन गैस का कंसंट्रेशन, इसकी जो सघनता है, अगर बहुत ज़्यादा हो जाती है तब वो ओजोन परत बनती है। एक्चुअल में ये कोई सॉलिड परत नहीं होती, ये गैस का कंसंट्रेशन, उसकी सघनता बहुत ज़्यादा होती है, तो इस प्रकार एक ओजोन परत बन-, बनाती है जो सूर्य से आने वाली हानिकारक अल्ट्रावायलेट रेस का है ना लगभग 99% जो है उसको फिल्टर कर देती है और पृथ्वी के ऊपर इस प्रकार एक अम्ब्रेला जैसे कार्य करती है, इसलिए ओजोन परत कहते हैं। तो उसमें छिद्र के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है कहा रहा है, मतलब ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट कौन है कहा जा रहा है, है ना। तो यहाँ पे ओजोन छिद्र के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? carbon dioxide नहीं है तो एटमॉस्फेयर में वैसे ही मौजूद है, ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। सल्फर डाइऑक्साइड ये पॉल्यूटेंट है, प्रदूषक है, ऑक्सीजन ऑलरेडी मौजूद है, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, इसका सही उत्तर है। और याद रखिएगा जितने हैलोजन्स के कंपाउंड होते हैं ना, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन वगैरह, उसके जो कंपाउंड होते हैं वो क्या है, ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट के तौर पे भी काम करते हैं, मतलब याद रखिएगा उन बातों को, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या है, डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक है, तो सबसे बड़ा क्या है ओजोन में, ओजोन जो लेयर है उसमें पोर कहाँ पे है, ओजोन होल कहाँ पे है, सबसे बड़ जब ज़्यादा कहाँ पे पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन आर भारत के ऊपर, अफ्रीका के ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर, यूरोप के ऊपर।
तो अंटार्कटिका में सबसे पहले क्या है, ब्रिटिशर्स ने इसे खोजा था, एक ब्रिटिश साइंटिस्ट ने। तो अंटार्कटिका के ऊपर क्या है, ओजोन छिद्र मिलता है, ओजोन होल मिलता है। और याद रखिएगा ये कोई स्थायी होल नहीं है, ठीक है, ये क्या है, वापस से फुलफिल हो जाती है, फिर कुछ समय बाद फिर से वो लाइक होल हो जाता है। तो रीस्टोर होना, फिर से होल होना, ये चलते रहता है। कुल मिला के यहाँ पे ओजोन छिद्र सबसे पहले देखा गया था अंटार्कटिका के ऊपर, तो C is the right answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन नीति में भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत पर वन रखने का लक्ष्य है? ठीक है, तो what percentage of the total geographical area of India is targeted of forest in the national forest policy? Percentage पूछा है कितने प्रतिशत पर वन रखने का लक्ष्य है। तो अभी देखते हैं ऑप्शंस क्या है, वन फोर्थ, हाफ, फिफ्थ या फिर वन थर्ड। तो अभी अगर आप देखें तो भारत के कुल क्षेत्रफल का उसका क्या है, एक बटे चार, यानी कि हम इसे कहते हैं चौबीस दशमलव छः दो, या अगर हम इसे राउंड फिगर में लें तो पच्चीस प्रतिशत कह सकते हैं। अभी ये वर्तमान में है, तो वर्तमान में तो है तो इससे ज़्यादा ही लक्ष्य रखा जाएगा। वन फोर्थ है तो उसे क्या है, उससे ऊपर ही ले जाना है, तो वन थर्ड हो सकता है, वन हाफ हो सकता है, ठीक है। तो कितना, ये तो अभी वर्तमान में है, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया। आधा बहुत बड़ा टारगेट है, मतलब भारत की कुल भूमि का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का आधा क्या फॉरेस्ट हो, ये बहुत बड़ा लक्ष्य है, ठीक है। तो फिलहाल ये भी ऑप्शंस आप गलत कर सकते हैं। वन फिफ्थ, ये तो उल्टा और डिफॉरेस्टेशन करने की बात कह रहा है, है ना, एक चौथाई और है और एक मतलब पांचवें हिस्से में करो बोल रहा है, तो ये भी गलत हो गया। तो वन थर्ड है, याद रखिएगा, मतलब तैंतीस प्रतिशत, ठीक है। वन फोर्थ है मतलब पच्चीस प्रतिशत वर्तमान में है, उसे एक तिहाई लेके जाना है, मतलब क्या कहूँगा मैं, तैंतीस प्रतिशत ले जाने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। तो D is the right answer. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे घड़ियाल को उसके उनके प्राकृतिक आवास में देखना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से किस स्थान पर जाना सबसे सही है? ठीक है, घड़ियाल गंगा नदी नहीं, गंगा नदी ये फेमस है गंगेटिक डॉल्फिन के लिए। गंगा गैंगेटिक डॉल्फिन क्या गंगा की डॉल्फिन के लिए फेमस है। आपको डॉल्फिन के बारे में पता है, जैसे कि हमारा राष्ट्रीय पक्षी क्या है, मोर है, ठीक है, राष्ट्रीय पक्षी मोर है, तो वैसे यहाँ पे राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है पूछा जाएगा, तो गंगेटिक डॉल्फिन क्या है, राष्ट्रीय जलीय जीव, नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, ठीक है। ये भारत का एक प्रतीक है कह सकते हैं, क्योंकि वो, अ, नेशनल लेवल का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, राष्ट्रीय जलीय जीव है। तो क्या है गंगेटिक डॉल्फिन। यहाँ पूछा है घड़ियाल, तो ये गंगा में तो क्या है, गंगा की डॉल्फिन मिलती थी और एक समय में गंगा की शार्क भी मिला करती थी, लेकिन अब ये क्या है, विलुप्त होने के कगार पर है, तो फिलहाल इसको छोड़ दीजिए। चंबल रिवर फेमस है, यस, चंबल रिवर फेमस है घड़ियाल के लिए, ठीक है, घड़ियाल बहुत फेमस है, तो चंबल रिवर में ये मिलती है, तो B is the right answer. बाकी देख लेते हैं, पुलिकट लेक कहाँ पे, आंध्र प्रदेश पे है, है ना, ये बात समझ में आ रही है, आंध्र प्रदेश।
तो आंध्र प्रदेश पर जो पुलिकट लेक है ये फेमस है बर्ड, बहुत सारे बर्ड सेंचुरी जैसे वहाँ पे परिस्थितियाँ निर्मित होती हैं, यानी कि वहाँ पे बहुत सारे बर्ड आते हैं, ठीक है, बर्ड सेंचुरी भी है। और दीपोर बिल, दीपोर बिल कहाँ पे? आसाम है, तो यहाँ पे भी एक प्रकार का ये वेटलैंड है, नम भूमि है, तो यहाँ पे भी क्या है, बर्ड्स की यानी चिड़ियों की बहुत सारी प्रजातियाँ मिलती हैं। तो क्या है इसका आंसर? तो फिलहाल घड़ियाल की, घड़ियाल के लिए बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। World wide fund, world wild life fund का प्रतीक है, ठीक है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्र-, का प्रतीक क्या है? आप देखते हैं लायन, जाइंट पांडा, हॉर्नबिल या सफेद भालू। याद रखिएगा जाइंट पांडा, ठीक है, जाइंट पांडा इसका करेक्ट उत्तर है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जाइंट पांडा, ठीक है, ये क्लियर हो गया आप सभी को। चलो अब आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? 3 मार्च, 20 दिसंबर, 5 जून या 21 जून को, ठीक है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। तो याद रखिएगा ये जो वन्य जीव आ रहा है ना, वाइल्ड एनिमल्स या वाइल्ड लाइफ जो कहा जा रहा है, तो इसमें क्या होते हैं, एनिमल्स प्लस प्लांट दोनों आ जाते हैं। तो इसके इंटरनेशनल ट्रेड यानी कि वैश्विक व्यापार को रोकने के लिए, इलीगल ट्रेड यानी कि गैर कानूनी व्यापार को रोकने के लिए एक संधि हुई थी, उसका नाम है सीटेस। तो वो कब हुई थी? 3 मार्च 1973 को हुई थी और इसी 3 मार्च के कारण हम मनाते हैं विश्व वन्य जीव दिवस, ठीक है। जैसे अभी हाल ही में क्या बस्तर के जंगल से क्या ले जाया जा रहा था, कुछ दुर्लभ प्रकार का जो एनिमल ले जाया जा रहा था, उसके, उसको जो है पुलिस ने पकड़ा था। तो वो क्या है, एक इलीगल ट्रेड का पार्ट है। अगर वो इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे या कहीं पे भी पकड़ाया जाता तो ये सिटेस संधि उस पर लागू होता, क्योंकि ये इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए क्या है, ऐसे कठोर कानून बनाए गए हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है। तो आपको यहाँ पे 3 मार्च इसका आंसर करना है, बाकी ऑप्शंस गलत हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, किस वन, भारतीय वन सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र है? क्या पूछा है? व-, वन प्रतिशत, भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र, यानी परसेंटेज में पूछ रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं ऑप्शंस में मध्य प्रदेश, भाई ये तो क्षेत्रफल में सबसे ज्यादा है, मध्य प्रदेश में क्या है, सबसे ज्यादा वन का क्षेत्रफल है, ठीक है। दूसरा अरुणाचल प्रदेश है और तीसरा आप याद रखना यहाँ पे क्या है आपका, हमारा छत्तीसगढ़ है, ठीक है। कुल भौगोलिक क्षेत्र, क्षेत्रफल पूछा है यहाँ पे, लेकिन क्या है प्रतिशत में क्वेश्चन आया हुआ है, तो ये तो आपका क्षेत्रफल है, लेकिन प्रतिशत का अगर रैंकिंग देखेंगे तो सबसे जैसे जो छोटे राज्य वगैरह हैं, जैसे कि मिजोरम, तो मिजोरम का कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत क्या है, वन है। आप समझ पा रहे हैं? जैसे ये मान लो किसी स्टेट का जो है जो है उनका कुल क्षेत्रफल है, फॉर एग्जाम्पल ये मिजोरम का, तो अगर उसका मैक्सिमम परसेंटेज ले, जैसे ये पूरा परसेंट क्या है, अगर ये देखते हैं ये वनों से क्या है घिरा हुआ है, तो ये क्या सर्वाधिक प्रतिशत होगा। ये बिल्कुल ये नहीं कह रहा है कि सर्वाधिक क्षेत्रफल में, सर्वाधिक प्रतिशत कह रहा है, ठीक है। तो मिजोरम फर्स्ट रैंकिंग है और इसमें भी सेम क्या है, अरुणाचल प्रदेश सेकंड रैंकिंग है। तो ये बताना बहुत इंपॉर्टेंट है कि दोनों में ही अरुणाचल प्रदेश सेकंड में है और इसमें क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश टॉप पे है, प्रतिशत क्षेत्रफल में कहा जाएगा तो मिजोरम फर्स्ट पे है। क्लियर हो गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्पिको आंदोलन के प्रणेता कौन है? मेघा पाटकर, पांडुरंग हेगड़े, सुंदरलाल बहुगुणा या सलीम अली। ये जो environment मूवमेंट है ना, ये बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हमने पहले पढ़ा था चिपको मूवमेंट, तो वैसे ही उसी टाइप का एक है अप्पिको मूवमेंट, और एक्चुअल में ये साउथ इंडिया में हुआ था, इसलिए क्या है साउथ का चिपको मूवमेंट भी इसे कह दिया जाता है, ठीक है। तो मेघा पाटकर जो है मैं बताया था नर्मदा बचाओ आंदोलन से थे, पांडुरंग हेगड़े इसका राइट आंसर है, है ना। तो पांडुरंग हेगड़े जो है यानी इन्होंने अप्पिको आंदोलन चलाया था बेसिकली कर्नाटक क्षेत्र में, ठीक है। और सुंदरलाल बहुगुणा साहब को मैं बताया था चिपको आंदोलन से, ये क्या है साइलेंट वैली आंदोलन से था सलीम अली सर का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपको पता है, मैं बता चुका हूं पहले क्वेश्चन में, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत वन है, ठीक है। तो चौबीस दशमलव छह दो परसेंट यानी कि वन फोर्थ के आसपास। तो ये क्या है, आंसर है। क्लियर हो गया? तो चलिए अब हम technology की ओर मूव करते हैं, कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। तो चलो पहला technology का क्वेश्चन देखिए, ये दिया हुआ है, ट्रांसजेनिक फसल का उदाहरण है, मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड आनुवांशिक फसल की बात की जा रही है। तो क्या क्या है कहा जा रहा है, बीटी बैंगन, ठीक है, बीटी बैंगन ऑप्शन में है देखिए, तो ये भी है आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड जो है फसल है, ट्रांसजेनिक फसल है। बीटी कपास ये भी है, मतलब दो ऑप्शन करेक्ट हुआ, मतलब सीधा सीधा आप लास्ट को टिक करेंगे, ठीक है। तो गोल्डन राइस क्या है, पिछली क्लास में देखा था हमने, इसमें विटामिन ए होता है। बीटी कपास क्या, बीटी का मतलब एक बैक्टीरिया का जीन इसमें इंसर्ट किया गया है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस, जिसके बाद क्या है इनकी प्रतिरोधात्मक क्षमता जो है, इनकी जो है इम्यूनिटी काफ़ी बढ़ जाती है रोगों से लड़ने की, और इसका प्रोडक्शन भी फिर ज़्यादा हो जाता है। तो ये क्या है, बीटी बैंगन और बीटी कपास, गोल्डन राइस, सब के सब ट्रांसजेनिक फसल हैं। तो ऑल ऑफ द एबव, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। भारत में, भारत में क्या देखते हैं, श्वेत क्रांति के जनक, श्वेत क्रांति के जनक कौन है, इसे ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है। ये इजी इजी क्वेश्चन जरूर है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डॉक्टर नॉर्मल नॉर्मन बोरलॉग तो green revolution, doctor M S Swaminathan Indian father of green revolution, Verghese Kurien साहब का संबंध क्या है, श्वेत क्रांति के साथ है, जिसको मैंने पहले भी बताया था कि भारत में क्या है, दुग्ध प्रोडक्शन का, मिल्क प्रोडक्शन की के लिए क्या है, उन्होंने सहकारी समितियां बनवाई थी, कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाए थे, जो आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड पढ़ते हैं ना, अमूल मिल्क, एक्चुअल में इनकी ही देन है हम कह सकते हैं, क्योंकि आनंद एक जगह है गुजरात का, वहाँ पे ये जो है मिल्क जो है कोऑपरेटिव सोसाइटी वहाँ से स्टार्ट किया गया था, तो आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड एक बहुत बड़ी कंपनी बन गई, ठीक है, जिसमें जगह जगह मिल्क का कलेक्शन होता था और फिर वहाँ पे जाता था, वहाँ पे कंटेनर में रखे जाते थे, बहुत सारे प्रोडक्ट बनते थे और उसी अमूल प्रोडक्ट को आप खाते हो, ठीक है। तो फिलहाल ये उनका जो इनिशिएटिव था वर्गीस कुरियन साहब को जाता है, इसी कारण उनको पद्म विभूषण मिला था, जो सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत का, ठीक है, कोई छोटी मोटी बात नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें, सॉल्व करिए। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ठीक है, 11 मई, 13 मई, 28 फरवरी, 15 अगस्त। तो बताइए भाई, 15 अगस्त तो आने वाला है, ठीक है, क्या है ये? तो इंडिपेंडेंस डे है, ठीक है। 13 मई, 11 मई और 18 मई, ये तीन डेट जो है मई के, याद रखिएगा, भारत में नाभिकीय प्रौद्योगिकी, न्यूक्लियर प्रौद्योगिकी के लिए, न्यूक्लियर technology के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो जब हमने पोखरण का टेस्ट किया था तो 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को हमने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया था, उसका सफल परीक्षण किया था। तो उसके बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री वाजपेयी साहब के द्वारा क्या कहा गया कि एवरी ईयर हम 11 मई को नेशनल technology डे बनाएंगे, जो बेसिकली हमारे technology डेवलपमेंट को बताएगा, प्रौद्योगिकी का प्रदर्शन को बताएगा, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर लिखना है, आपका आंसर क्या हो जाएगा? बी राइट आंसर है। और 28 फरवरी मैंने बताया था सी वी रमन सर के रमन प्रभाव की खोज के कारण राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है। ऊपर वाला राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नीचे वाला क्या है? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। क्लियर हो गया? तो बी इसका राइट आंसर है। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करिए, निम्नलिखित में से कौन सा मिसाइल नहीं है? ठीक है, मिसाइल के कंसेप्ट अगर आपने प्रीवियस लेक्चर देखा है तो ऑलरेडी क्लियर हो चुका है, आसानी से बना सकते हैं। पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश में अगर देखो क्या क्या है, अग्नि है, आकाश है, नाग है, तो आंसर क्या हो जाएगा? पिनाका हो जाएगा। पिनाका क्या है पता है? भगवान शंकर का जो है, शंकर भगवान के धनुष का नाम पिनाका है। तो पिना धनुष से क्या होता है? धनुष से क्या तीर छोड़े जाते हैं। तो इसमें क्या है कि पिनाका भी क्या होगा, इस टाइप का किसी प्रकार का लॉन्चर हो सकता है। तो ये क्या है? पिनाका एक रॉकेट लॉन्चर है, ठीक है। पिनाका रॉकेट लॉन्चर है, मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर, ठीक, पिनाका, ठीक।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सात छः पाँच आठ। कैसे याद रखेंगे? इसे याद रखने का सबसे बढ़िया तरीका, जैसे टेंथ जब हम दसवीं पास करते हैं ना, तो दसवीं पास करने के बाद हमारे पास ऑप्शन आता है कौन सा सब्जेक्ट लें। क्या आप science ले रहे हैं, मतलब क्या आप बायो ले रहे हैं, क्या आप हम कहते हैं मैथ्स ले रहे हो, क्या आप आर्ट्स ले रहे हो, इस टाइप का ऑप्शन आता है ना। बस यहीं से इसका क्वेश्चन आंसर, इसका आंसर निकालने का प्रयास करना। तो जैसे कि हमने क्या लिया, हमने लिया मान लो बायो, तो फिजिक्स पढ़ते हैं, केमिस्ट्री पढ़ते हैं, बायोलॉजी पढ़ते हैं, ठीक है। तो पहला सेक्टर क्या है, फिजिक्स है, दूसरा सेक्टर क्या है, केमिस्ट्री है, तीसरा सेक्टर क्या है, बायोलॉजी। लेकिन यहाँ पे उसको सेक्टर में मैं मेडिसिन लिखूंगा, मेडिसिन या फिजियोलॉजी लिख सकता हूँ, कुल मिला के बायो से ही रिलेटेड है, ठीक है। तीन सेक्टर हो गया। उसके बाद हमको पता है कि साहित्य के क्षेत्र में भी दिया जाता है, ठीक है, चौथा हो गया। उसके बाद हमको ये भी पता है पीस यानी शांति के क्षेत्र में भी दिया जाता है, ठीक है। तो क्या हो गया, ये तीन चार पाँच हो गया। और एक अंतिम जो देखते हैं इकोनॉमिक्स के सेक्टर में भी दिया जाता है, अर्थशास्त्र के में। तो कितने हो गए, one two three four five six. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये बात ध्यान रखना है कितने क्षेत्रों में दिया जाता है। एवरी ईयर एग्जाम के पहले जो है ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि नोबेल प्राइज विनर किसी सेक्टर में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन या लिटरेचर या पीस या इकोनॉमिक्स में किसको मिला है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। फिलहाल अभी वर्तमान में आप इतना आप भी समझें तो काफ़ी है, बाकी सेपरेटली आप अलग से नोट्स के हिसाब से आप उसे लर्न कर सकते हो, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ है? बहुत आसान है, लेकिन बहुत आसानी से मिस्टेक करके आते हैं एग्जाम में। हड़बड़ी में देखते हैं तुरंत हैदराबाद है, टिक करो और गलत हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा हैदराबाद में डीआरडीओ का एक बड़ा सेंटर जरूर है, लेकिन इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ट्रॉम्बे क्या है, ट्रॉम्बे में क्या है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है ना, भारत में जो न्यूक्लियर सेक्टर की जो सबसे बड़ी संस्था संगठन है उसका हेडक्वार्टर है। बेंगलुरु में क्या है, अंतरिक्ष सेक्टर की सबसे बड़ी headquarter ISRO, Indian Space Research Organisation का आपका हेडक्वार्टर है। क्लियर हो गया? तो ये बात ध्यान रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे ये है, भारत का प्रथम उपग्रह किस वर्ष छोड़ा गया था? 1980, 1975, 1990 या 1969? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत कंसेप्चुअल भी क्वेश्चन है। तो देखिए भारत का प्रथम उपग्रह कहा जा रहा है, उसका नाम क्या है, आर्यभट्ट। तो आर्यभट्ट क्या है, भारत का प्रथम उपग्रह है। इसे कब छोड़ा गया था? 19 अप्रैल 1975 को छोड़ा गया था, ठीक है। इस समय हमारा सैटेलाइट था लेकिन लॉन्चर भारत का नहीं था, ठीक है। उसके बाद हमने क्या लॉन्चर यानी प्रक्षेपण यान बनाया वर्ष 1979 में, जिसमें हमने पहली बार छोड़ा, फेल हो गए। उसके बाद 1980 में इसी लॉन्चर से फिर से छोड़े हमने, तो उसके बाद 1981 में क्या हमने जो है अपना स्वदेशी प्रक्षेपण यान भी था और स्वदेशी अपना उपग्रह भी था। इस प्रकार हमने 100% इंडिजिनस, 100% स्वदेशी उपग्रह कब छोड़ा, 1980 में छोड़ा। यहाँ पे स्वदेशी वाली कोई बात नहीं किया गया है। तो भारत का प्रथम उपग्रह किस वर्ष छोड़ा गया था? आर्यभट्ट को 19 अप्रैल 1975 को छोड़ा गया था। अगर आपको पूछा जाए भारत का पहला प्रक्षेपण यान कब छोड़ा गया था? 1979 में, लेकिन वो फेल था, पास था, उससे कोई दिक्कत नहीं है, सक्सेसफुल था नहीं था, कोई दिक्कत नहीं। फिलहाल 1979 में पहला अपना क्या है लॉन्चिंग व्हीकल प्रक्षेपण यान छोड़े थे, उसका नाम था एस एल वी थ्री, ठीक है। और उसमें के बाद ये पहला अटेम्प्ट फेल होने के बाद दूसरे वर्ष 1980 में हमने एस एल वी थ्री से फिर से हमने क्या किया, लॉन्च किया, जिसमें लॉन्चर भी भारत का था, प्रक्षे और उपग्रह भी भारत का था। आपको पता है ना कि एक लॉन्चर होता है जिसकी मदद से जो है सैटेलाइट को ऊपर ले जाया जाता है, और ये लॉन्चर में क्या होते हैं, फ्यूल भरे होते हैं, ये जलता है, ऊपर से जाता है, और उसके बाद जब पृथ्वी की सतह पे ऊपर जाता है तो इस प्रकार सैटेलाइट क्या है, डिटैच हो जाता है और उसके चारों तरफ क्या है, चक्कर लगाता है। क्लियर हो गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर एट, एट देखते हैं, भारत का सबसे शक्तिशाली प्रक्षेपण यान क्या है, सबसे पावरफुल लॉन्चिंग व्हीकल क्या है। तो यहाँ पे जो सीक्वेंस में बताया था याद रखना क्या क्या है। देखो पहले P S L V, G S L V mark two, S S L V या G S L V mark three. तो क्या है इसका आंसर देखिए। तो अगर लॉन्चिंग व्हीकल कहा जाए, उसका सीक्वेंस सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल पहला था, उसके बाद इसे कब हमने बताया था 1979 में। इसके बाद A S L V augmented satellite launching vehicle था, उसे बनाया था उन्नीस सौ बयानवे में। इसके बाद उसके बाद हमने बनाया था P S L V polar satellite launching vehicle 1994 में, ठीक है। ये तीन हो गया। उसके बाद आगे यहाँ मैं लिख रहा हूँ, इसके बाद हम देखते हैं कि पी एस एल वी के बाद जी एस एल वी बनाया गया था, ये वर्ष 2001 में, है ना। उसके बाद हम देखते हैं जी एस एल वी के अलग-अलग एडवांस वर्जन आए जब हमारे पास क्रायोजेनिक जैसी technology आ गई। तो भारत में इसके बाद क्या है, G S L V mark two जैसे बड़े-बड़े जो है लॉन्च, पावरफुल लॉन्चर आ गए। फिर उसके बाद और सबसे ज़्यादा पावरफुल है G S L V mark three, ठीक है। ये भारत का सबसे पावरफुल लॉन्चर है, प्रक्षेपण यान है। इसी की मदद से गगनयान छोड़ा जाएगा, इसी की मदद से चंद्रयान टू छोड़ा गया था, ठीक है। तो इसका क्या आंसर है, डी राइट आंसर है। तो ये याद रखिएगा। अब ये एस एस एल वी कौन सी बला है भाई? एस एस एल वी एक ऐसी बला है या एक ऐसा लॉन्चर है जो छोटे छोटे स्मॉल सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल। आपको पता है कि आजकल सैटेलाइट माइक्रो सैटेलाइट हो गए हैं, नैनो सैटेलाइट हो गए हैं, तो इतने छोटे सैटेलाइट के लिए इतने बड़े लॉन्चर को उपयोग करने की जरूरत ही नहीं है। तो आप क्या करेंगे, छोटे लॉन्चर का प्रयोग करेंगे, क्योंकि सैटेलाइट ही छोटा छोड़ रहे हैं। तो ये बात ध्यान रखिएगा, है ना। ऐसा क्यों संभव हो गया सैटेलाइट का आकार छोटा करना क्यों संभव हुआ, तो इसका आंसर आप जान रहे हैं कि अब क्या है, चिप वगैरह, नैनो चिप वगैरह जो है बन चुके हैं, बहुत सारे सेमीकंडक्टर का उपयोग किया जा रहा है, तो इसका सैटेलाइट का आकार छोटा हो गया। जैसे कंप्यूटर का आकार बड़े से आपका छोटा हो गया, इसमें आपके मोबाइल भी एक प्रकार का कंप्यूटर ही है, तो वैसे ही देखते हैं सैटेलाइट भी छोटा हो गया उसका आकार, उसे छोड़ने के लिए S S L V small satellite launching vehicle का प्रयोग करेंगे, याद रखिएगा, ठीक है। ये आने वाले एग्जाम के लिए दृष्टि से महत्वपूर्ण होगा, ठीक। तो आठ का क्या आंसर है, डी आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए, क्वेश्चन दिया हुआ है सुमेलित नहीं है, इट इज नॉट मैच्ड। तो क्या क्या है, चंद्रयान वन कब छोड़ा गया था, तो चंद्रयान छोड़ा गया था 2008 में। चंद्रयान टू कब छोड़ा गया था, है ना, सुमेलित नहीं है पूछा गया था, तो आंसर तो निकल ही गया है, ये 2010 दिया हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। बाकी सब सुमेलित है क्या, चेक कर लेते हैं। चंद्रयान टू 2019, यस इट इज करेक्ट, ठीक है, ये बहुत करेक्ट है। उसके बाद देखते हैं सितंबर मंथ में वो लॉन्चिंग के दौरान, है ना, सात सितंबर के आसपास का समय जब वो लॉन्च जो है लैंडिंग कर रहा था, तो लैंडिंग असफल हो गया था, लेकिन वो जो है लैंडर जो है असफल होने के बाद जो है उसके अंदर रोवर जो था, जो रोबोट था, वो भी निकल नहीं पाया। तो लैंडर और रोवर फेल हो गए थे, लेकिन ऑर्बिटर यानी पृथ्वी जो मून के चारों तरफ क्या है चक्कर लगा रहा है, तो ऑर्बिटर काम कर रहा है, तो ये राइट आंसर है। मंगलयान कब छोड़ा गया था? यस, ये बिल्कुल सही है, 2013 में छोड़ा गया था, लेकिन पहुंचा कब? 2014 में पहुंचा। मतलब समझो एक लंबी जर्नी के बाद यहाँ पहुंचा है। कैसे पहुंचता है पता है? जैसे ये हमारी पृथ्वी है, मान लो यहाँ देखते हैं कि मान लो यहाँ पे मंगल है, ठीक है, तो यहाँ से हमने क्या किया, लॉन्च किया, और यहाँ पे ऑर्बिट में क्या है, चक्कर लगा रहा है, इस प्रकार चक्कर लगा रहा है। तो इसमें क्या है, एक प्रकार का ऑर्बिट होता है, अलग-अलग ऑर्बिट होता है। तो एक ऑर्बिट ऐसा होता है जिसमें एक दूर का बिंदु होता है, एक पास का बिंदु होता है। तो एक बार ऐसा किया, फिर और ऐसा किया, है ना, इस प्रकार बढ़ाते जाता है, और इस प्रकार एक एंगल ऐसा आएगा कि इसमें क्या है, थ्रस्टर्स या पावर जनरेट करने के लिए इंजन लगे होते हैं। तो ऐसे कर देंगे तो सीधा क्या चला जाएगा, मंगल के ऑर्बिट में इस प्रकार चला जाएगा। तो इसी प्रकार मंगल के चारों तरफ क्या है, चक्कर लगा रहा है, ठीक है। तो ये आंसर याद रखना है ना। तो मंगलयान भी करेक्ट है। उसके बाद गगनयान वर्ष 2022 के एंडिंग में, मतलब इस वर्ष के एंडिंग में छोड़ा जाएगा। तीन चरणों में छोड़ा जाएगा, मैं पहले भी बता चुका हूं, जिसमें कि दो मानव रहित रहेंगे उसके बाद क्या है, एक मानव युक्त होगा, टू प्लस वन में आएगा। तो इसके बाद आपको देखेंगे पहले दो में क्या है, व्योम मित्र को भेजा जाएगा। व्योम मित्र एक रोबोट है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, व्योम मित्र याद रखना। उसके बाद क्या है, तीसरे चरण में जो तीन एस्ट्रोनॉट है, तीन जो अंतरिक्ष यात्री की ट्रेनिंग की गई है, इनको भेजा जाएगा। और अभी मैंने बताया कि लेटेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से शायद तीन में से दो भेजे जा सकते हैं। फिलहाल ये अनमैंड है, ये मैंड है, इतना याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Last question of today's session, ये क्या है देखिए, राफेल लड़ाकू विमान किस देश से आयात किया गया है? ऑप्शन रशिया है। रशिया हमारा सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बेस्ट फ्रेंड नेशन रहा है, जो हमको बहुत सारे रक्षा उत्पाद देता है, लेकिन राफेल वहां से नहीं लाया गया था। फ्रांस इसका आंसर है। 36 जो है राफेल जो है हमको अलग-अलग किस्तों में, अलग-अलग इंस्टॉलमेंट में मिलना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी राइट आंसर होगा। जर्मन technology भी बहुत फेमस है, यूएसए की technology भी फेमस है, लेकिन इसका राफेल का जो है लड़ाकू विमान ये हमको फ्रांस से मिलने वाला है, है ना। डसॉल्ट राफेल कहते हैं, तो इसका पूरा नाम। इसमें हम देखेंगे 36 हमको क्या है, लड़ाकू विमान या फाइटर जेट हमको मिलने वाला है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो अलग-अलग चरणों में हमको मिलेगा। तो इस प्रकार आज आपने science, technology और environment के कुछ और प्रश्न सॉल्व किए। आई होप आप सभी को समझ आया होगा। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं डेफिनेटली आंसर करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। Thank you so much, have a nice day.